Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम बनाने जा रहे हैं वेजी लोडेड चीज़ pizza, वो भी फ्रेशली होम कुक्ड। और इसके लिए हमारे पास इंग्रेडिएंट्स हैं। टमाटर एक स्लाइस में कटी हुई, शिमला मिर्च एक स्लाइस में कटी हुई, प्याज एक स्लाइस में कटी हुई, पनीर आधा कटोरी क्यूब में कटी हुई, कॉर्न दो बड़े चम्मच, घी एक बड़ा चम्मच, pizza पास्ता सॉस दो बड़े चम्मच, सीजनिंग के लिए ऑर्गेनो एक छोटी चम्मच, नमक एक छोटी चम्मच, चिली फ्लेक्स एक छोटी चम्मच, काली मिर्च एक छोटी चम्मच। हमने यहाँ पे चार अमूल चीज़ क्यूब लिए हैं और एक pizza बेस लिया है और एक tablespoon veg mayonnaise. Pizza बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन गरम कर लेंगे और पैन गरम होने के बाद हम उसमें नमक ऐड कर लेंगे और नमक को चम्मच की मदद से पूरे पैन में अच्छे से फैला लेंगे। उसके बाद हम कोई सा भी स्टैंड जिसमें हमारा pizza बेस हम रख के कुकड करेंगे वो ऐड कर लेंगे और फिर ढककर रख के, लीड ढक के हम इसे 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हम अपना pizza बेस रेडी करेंगे। सबसे पहले हम pizza बेस में यानी pizza के नी, नीचे हिस्से में यानी बैक साइड पे हम लगाएंगे घी। आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं और अच्छे से पूरे pizza बेस में स्प्रेड कर लेंगे। और फिर हम pizza बेस को पलट लेंगे फ्रंट साइड जहां अपनी टॉपिंग करेंगे। टॉपिंग करने के लिए सबसे पहले हम ऐड करेंगे pizza पास्ता सॉस और इसे पूरे pizza बेस पे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून ऐड किया है, आप चाहे तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और कुछ लोग ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो वो कम pizza पास्ता सॉस यूज़ कर सकते हैं। फिर हम उसमें ऐड करेंगे मायोनीज़ वन टेबल स्पून और इसे pizza बेस पर हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अब हम इसमें अपनी टॉपिंग्स ऐड करेंगे। सबसे पहले हम ऐड करेंगे शिमला मिर्च और पूरे pizza बेस पे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज की टॉपिंग्स और उसे भी पूरे pizza बेस में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। फिर हम अपने pizza बेस में लेंगे टमाटर और उसे भी pizza बेस में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। इसके बाद हम pizza बेस में ऐड करेंगे कॉर्न्स, स्वीट कॉर्न है जो कि। और इसके बाद हम अपने pizza बेस में ऐड करेंगे पनीर क्यूब्स। और अब हम ऐड करेंगे चीज़ क्यूब्स pizza बेस में और हमें चीज़ क्यूब को अच्छे से ग्रेटेड करते हुए पूरा pizza बेस में अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। मैंने यहाँ पे अमूल का चीज़ क्यूब यूज़ किया है, जैसा कि आप जानते हैं, और चार चीज़ क्यूब यूज़ किया, आप चाहे तो ज़्यादा या कम यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से स्प्रेड करना ताकि ये प्रॉपर मेल्ट हो जाए वेजिस के ऊपर। आप चाहे तो Mozzarella या फिर स्लाइस चीज़ क्यूब भी यूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your test. देखिए, ऐसे हाथ चलाते हुए चीज़ क्यूब को अच्छे से pizza बेस पे स्प्रेड कर लेना है हर साइड पे। और अब हम इसमें अपनी टॉपिंग्स ऐड करेंगे, यानी सीजनिंग, यानी कि लास्ट टॉपिंग्स। सबसे पहले salt according to your taste, आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। उसके बाद हम ऐड करेंगे काली मिर्च अकॉर्डिंग टू your test. मैंने तो यहाँ पे वन टीस्पून यूज़ किया है। उसके बाद हम ऐड करेंगे ऑर्गेनो वन टीस्पून।
और लास्ट में हम ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स वन टीस्पून अपने pizza बेस में। अब हमारे pizza बेस की प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे प्री हीटेड ओवन यानी गर्म हुआ है जो हमारा पैन, अब उसमें रख देंगे। जो पैन में हमने स्टैंड रखा हुआ था और जो पैन हमारा गर्म हो रहा था पहले से ही, उसके स्टैंड में हम अच्छे से ध्यान से बिना तोड़े फोड़े pizza बेस को रख देंगे और ढक्कन ढक के 10 मिनट तक धीमे आंच में पका लेंगे, जब तक कि हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। और 10 मिनट बाद जब हम खोल रहे हैं अपना pizza का लीड, तो देखिए कितना टेस्टी pizza बन के रेडी हो गया है और हमारा चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है और हर एक वेजेस कितने अच्छे से दिख रहे हैं, उभर के आ रहे हैं। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। देखिए हमारा cheese loaded pizza कितना टेस्टी लग रहा है और लोडेड विथ फुल चीज़। आप भी एक बार ज़रूर मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए और बताइए कैसा लगा। तब तक के लिए लाइक कमेंट शेयर कीजिए और रेसिपीज़ पसंद आई तो सब्सक्राइब कीजिएगा for more updates. Thank you.